नवस्कार दोस्तों मैं संजे आपका बहुत बहुत स्वाइद करता हूँ आपके अपने यूटूब चैनल में जिसका नाम है स्मार्ट एर सज्टों तो दोस्तों इस वीडियो के मादन से मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि हमारे बहुत से फ्रेंड ऐसे हैं जो कि परिटिकुलर किसी एक स्टोक पर ट्रेडिंग करते हैं यानि कि उनको गर बोलो कि आप इस स्टोक में कर लो तो वह बोलेंगे नहीं मेरा तो भी ये स्टोक अगर मैं काम करता हूँ टोटल एक महीने तो कैसा रिजल्ट रहे यानि कि यहां फर मैं अगर पूरा अगर नवंबर का रिजल्ट देखूँ तो कैसा रिजल्ट रहे तो उसके रिगाटिंग में बजाज फाइनस पर वीडियो बनाने जा रहा हूँ क्योंकि इसकी आपको कि budget finance जो chart मैं ने open किया है ये budget finance का cash का chart है ठीक है तो मैंने यहापर future नहीं लगा है मैंने यहापर cash लगा है क्यों कि आप cash में क्या होगा जो हमारे दोस्ते हैं जो की holding करते भी उनका doubt भी clear हो जाएगा और जो चाहते हैं कि यार मैं budget finance के अंदर काम करूं लेकिन future में का cut out यहापर clear होने वाला है तो यहाँ पर देखेगा आपको यहाँ पर जब भी buy या sell का call generate होगा तो simple सा आपको 3 condition match करना है और अगर 3 condition अगर match हो जाती है तो वहाँ पर आपको easily trade कर ले रहा है ठीक है तो यहाँ पर देखेगा आपका buy का call जो generate हुआ था आज की मैं बात करता हूँ आज उपर date चेक कीजगा तो date देखेगा 17,11,2020 यानि कि 17 number को आपको एक buy का call generate हुआ था जिस पर यहाँ पर सारी condition है match हो गई थी आप देखेगा तो यहाँ पर सबसे पहली condition होती है अपनी कि yellow line के उपर buy का call generate होना चाहिए तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ clear कर द generate हुआ है मैं इसको थोड़ा zoom in कर देता हूँ जिससे आपको चीज़े अच्छा समयाएंगे तो यहाँ पर या तो यह candle जो अपनी यह buy call generate हुआ इस candle पर इसकी closing yellow line के उपर हो या फर पूरी की पूरी candle उपर हो ठीक है यह पहली condition होती है second condition होती है कि advance smart indication यह यहाँ तो शुर ज़िन है इससे यह पता चलता है कि market आपको target देगा लेकिन हो सकता है first target दे या second दे लेकिन चेके चेक अगर आपके green रहते हैं तो इससे यह confirm होता है कि market second target तो जबग जाए गए जाएगा हो सकता है third भी दे सकता है तो यहाँ पर देखेगा second condition भी आपर pass हो जाती है आप third condition देखेगा कि Pivot Level एक ऐसा पॉइंट होता है, जिसके उपर अगर मार्केट चल रहा हो तो मार्केट उपर भगता है, इसके नीचे अगर मार्केट चल रहा हो तो नीचे भगता है, यह Technical Analysis बोलती है, अब यहाँ पर देखेगा Pivot Level आपका कितना है 4393, का यह आज का लेबल है जो कि software automatic calculate करके आपको देता है तो आपको करना क्या है जब buy का signal generate होगा तो pivot level के उपर buy का call generate होना चाहिए तो आपका pivot level देखेगा 4,393 का है और buying का level देखेगा 4,424 का है यानि कि इस level के हमने उपर ही buy किया तो यहाँ पर बस यह तीनों condition आपको match कर लें यह तीनों condition देखेगा आपकी यहाँ पर pass हो रही है अब लेकिन आपको कुछ extra चीजे बता दूँ जो कि हमारे advanced version में update हुई है वो आपको और अच्छी shorty मिल्लब कि दे पाती है यानि कि shorty तो आपको मिली है लेकिन कितने जल्दी target दे देगा market उसके regarding कुछ चीजे होती है जैसे कि आप यहाँ पर देखेगा एक आपको red color की line आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे है यह वाले यह लगातार पर red चल रहे थी इसके बाद यहाँ पर देखेगे blue line में और यहाँ पर सारी condition फुल्फिल हो रही है और यहाँ पर अगर buy बन जाता है सारी condition फुल्फिल होने के साथ तो यह target आपको easily देगा और आपको first, second, third target दे सकता है और आप यहाँ पर check कर सकते हैं आपको देखेगा first target मिला second मिला, साहाब देखेगा third target भी आपका achieve हो चुका है तो इस तरह सोप्टर की accuracy आप यहाँ पर check कर सकते हैं सोप्टर की accuracy काफी ज़्यादा होती है और मैं जो budget finance पर काम करते हैं जो लोग, मैं उनको भी बता दूँ कि budget finance का जो price होता साहाब वो काफी शांदार होता है इसलिए इस पर movement काफी ज़्यादा शांदार मिलता है और यहाँ पर target का आपको काफी ज़्यादा शांदार मिलेंगे तो मैं अगर बात करूँ तो हम कैसे पता करें भी इसके target और SL क्या है तो यहाँ पर देखेगा आपका message box का window आपको left side में यहाँ पर मिल जाता है इसके अंदर देखेगा आपकी entry price यहाँ पर है और trailing SL आपका यह रहा target first, second, second और third और current profit and loss आपको यहाँ पर दिखाई दे जाता है अब हम ऐसे सब बहुत सार लोग बोलते हैं आपको वालब की trailing SL का बोलते हो तो भी यहाँ पर देखेगा SL आपको दो तरह के से मिल जाता है एक तो आपका यह रहा आपका buying का जो level आता है यहाँ पर आपको एक जो SL मिलता है उसे बोलता है fixed SL यानि fixed SL के थुरू भी आप काम कर सकते हैं लेकिन fixed SL की shorty कम रहती हैं लेकिन यही काम अगर आप trailing SL में करते हो तो trailing SL में shorty आपकी काफी जादा हो रहती है अब आपको बता दूँ को सुट्टर के अंदर आपको जादा महनत नहीं करना साब आपको जो भी किसी stock के अंदर buy या sell का signal generate होगा वो automatic यहाँ पर मिलने वाला है बस आपको signal यहाँ पर मिलेगा आपको उस पर double click करेके उसका chart open कर लेना है और फिर वहाँ पर सारी condition नोट कर लेना है अगर सारी condition नोट हो रही है तो trade करना अधरवाज इसको avoid कर देते हैं ठीक है तो भी बज़ाज finance में यह तो आज का call था अब भी बहुत सारी लोग बोलेंगे सर आज यह तो आज होगी आपने बता दिया लेकिन भी पिछला क्या तो चलिए दोस्तों पिछला check कर लेते हैं record जिससे आपको जो भी doubt होंगे वो clear हो जाएंगे तो मैं इसको देखे थोड़ा पीछे कर लेता हूँ तो यहाँ पर देखेगा मैं थोड़ा इसको पीछे लेके जा रहा हूँ अब देखीगा यह सर यहाँ पर देखेगा sell का call generate हुआ था date note कर लिजेगा date आपकी है 14.11.2020 तो यहाँ पर देखेगा जब मूरत ट्रेडिंग ओपन हुआ था तो यहाँ पर पीछे चलते हैं तो यहाँ पर देखेगा आपका बाय का call generate हुआ था इस candle से तो इस candle मैंने किलिक कर दिया सबसे पहले देखीगा यहाँ लाइन की ऊपर देखेगा आपका by call generate हुआ आप यहाँ पर clear list को check कर सकते हैं देखीगा ठीक है पाहली condition यहाँ पर देखेगा advance smart indication यहाँ पर तीन green होने चाहिए तीन के जगह 6 green है और pivot level की उपर market buy होना चाहिए था तो सारी condition यहाँ पर देख सकते हैं आपको first target मिला, second मिला, third target मिल चुक है तो चलिए दोस्तों और पिछला record check कर लेते हैं यह बात थी सर देखेगा 13, 11, 2020 के और थ simple सा funda साब एक नजर इसको देखना है और यहाँ पर पता चल जाएगा trade होना की नहीं होना तो यहाँ देखेगा आपका yellow color की line के नीचे sell का call generate होना चाहिए था यानि कि जिस candle पे sell बन रही है उस candle की या तो closing yellow line के नीचे होती या फिर बो candle पूरी की पूरी yellow line के नीचे होती तो लेकिन यहाँ पर देखेगा साब पहली condition fulfill नहीं हो पाई है अगर इसमें मैं click भी करता हूँ इस candle पे तो यहाँ पर देखेगा दूसरी condition भी आपको मना ही कर रही है और तीसरी condition साब वो ही मना कर रही तो ऐसी call को हम trade नहीं करते है भले ही वो target आपको दे जाए लेकिन हम हमारे rule break नहीं करते है क्योंकि rule अगर break करोगे तो आज तो पैसा कमा लोगे लेकिन आगे क्या इसलिए यहाँ पर हम rule break नहीं करेंगे हम proper rule के साथ काम करेंगे और पीसे check करना थे हैं आपका buy का call यहाँ generate हुआ था date note की जगा साब 11 यहाँ पर 9-11-2020 का date है पहली condition pass, second condition ने कर कर दिया ठीक है तो इसलिए हम इसको trade किया, first and second target आपको मिल चुका है और यहाँ पर देखें sell call भाई बही बात यहाँ पर देखें यह रोड़ाय की नीचे sell नहीं था condition match नहीं है इसको trade नहीं गरेंगे sell call को avoid करना है ठीक है तोड़ा और पीसे चलते हैं तो यहाँ पर इसको trade नहीं करना है तो इस तरह क्या होता है कि हम जो wrong signal होते हैं गलत signal होते हैं उससे हम बच जाते हैं और जो अच्चे signal होते हैं हम trade कर पाते हैं तो बहुत यह क्वालिटी होती है यानि कि जो wrong signal होते हैं उनको उनसे हमें बचा लेता है और जो सही signal होते हैं वो हमें trade करा देता है ठीक है इसलिए software का use करना काफी जरूरी है तो कि market के अंदर trend को पकड़ना हर किसी के बस की बात नहीं होती लेकिन जो आपको information चाहिए हो तो वीडियो के discussion में आपको link मिल जाएगी वहाँ सब जानकारी ले सकते हैं और हमारे जो दोस्त हैं जो वीडियो देख रहे हैं उनको ऐसा लगता है कि यार चलो आपने वीडियो बना दिया लेकिन live में क्या अगर आप live demo देखना चाहता है तो यहाँ यहाँ पर देखें जैसे हमारी website पर आते हो हमारी website का नाम है www.smartrade system जैसे website पर आप आउगेती हैं यहाँ पर देखें को आपको यहाँ पर एक option दिखाई देता है आपको simple इस पर click करना है अगर आपको यह नहीं मिल था आप mobile में अगर इसको watch कर रहे हो तो यहाँ पर demo form आपका open हो जाएगा simple से आपको demo form यहाँ पर देखेंगा fill up करना है fill up करने के बाद send message पे click कर देना है इसके बाद हमारे executive live market में आपको call करेंगे और live demo आपको दिखा जाएगा जो भी आपके doubt होंगे सारे doubt clear किये जाएगे और किसी particular stock पर आपको live demo देखना है तो बो भी आप देख सकते हैं demo का सर कोई चार्ज नहीं होता live demo जो होता free of cost होता हमारे कोई भी दोस्त live demo देख सकता है तो आशे करता हूँ दोस्तों आपको जान करें अच्छी लगए को जान करें अगर अच्छी लगए तो वीडियो जरू लाइक कीजिगा और विदिक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल जिरू सब्सक्राइब कीजिगा मेल थे हैं दोस्तों ने वीडियो साथ तपक के लिए हैं बाई एंड थैंक्यो